सलमान खान के भाई अर्वास खान सोहेल खान और सोहेल के बेटे निर्वान खान के खिलाब दर्ज हुई एफायार तीरों पर COVID-19 की नियमों का उलंगन करने का आरोप लगा है दरसल बात ये है कि 25 दिसंबर को अर्वास, सोहेल और निर्वान दुबई से मुंबई लोटी थे जिसके बाद उन्हें BMC की तरफ से मुंबई के एक होटेल में क्वारिंटीन होने का ओर्डर दिया गया था लेकिन तीनों ने इस ओर्डर को नजर अंदास कर दिया और अपनी अपनी घर चले गए जब इस बात की बनक BMC को लगी तो BMC के मैडिकल ओफिसर संजेफ फूंदे ने तीनों के खिलाब खारपुड सेस्टेशन में FIR दर्ज कराई इसके कुछ समय बाद ही ABP नियूस को कॉंटेक्ट करके उन्होंने इस बात की जानकारी दी की तीनों को ताज लेंडसन होटेल में रात तकरीबन 10 बजे क्वारिंटीन कर दिया गया है जब ABP द्वारा संजेफ फूंदे से ये पूछा गया कि तीनों को कितने दिनों के लिए क्वारिंटीन किया गया है तो जवाब में संजेफ ने बताए कि फिलहाल एक हकते के लिए तीनों को हटेल में क्वारिंटीन रहना होगा और क्वारिंटीन रहने के मियाद आगे बरती है या नहीं इस पर आगे के हालात को देखते हुए फैसला किया जाएगा Bureau Report, Spark News